तो फाइनली हम कोपरगांव पहुंच चुके थे। कोपरगांव से ऑटो करके हम shirdi गए। वहाँ पे हमने एक होटल लिया और फिर हम तैयार होके मंदिर की ओर जाने लगे। और मैंने ये वाला ड्रेस पहना हुआ था जो कि आप देख सकते हो, और ये messo का है और ये सिल्क का सूट है। अगर आप लोगों को भी पसंद आया तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोगों को लिंक ज़रूर शेयर कर दूँगी। प्लीज़ आप लोग बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा। ये एक ड्रेस मटेरियल है, बट मुझे पूजा वगैरह के हिसाब से रेड और ग्रीन का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा लगा तो मैंने मंगा लिया था। बट मुझे उतना ज़्यादा ये कंफर्टेबल नहीं लगा सिलाने के बाद। सिल्क मटेरियल आप ज़्यादा टाइम तक के वेयर करके नहीं रख सकते हो, क्योंकि क्योंकि इसको ज़्यादा टाइम तक के वेयर करने से थोड़ी सी चुभन टाइप की फ़ील होने लग जाती है। तो मैंने सिर्फ जब मैं साईं बाबा जी के दर्शन करने गई थी तब तक ही मैंने इसे वेयर किया था। फिर मैंने ये येलो और वाइट का कॉटन का सूट डाल लिया क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल था। फिर हम गए साईं बाबा जी का प्रसाद खाने के लिए। आप shirdi आओ और साईं बाबा जी का प्रसाद ना खाओ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। यहाँ पे भारी मात्रा में लोग जो साईं बाबा जी का दर्शन करने shirdi आते हैं वो एक बार तो ज़रूर साईं बाबा जी का प्रसाद खाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ कितनी ज़्यादा भीड़ थी। इसे साईं बाबा जी का प्रसादालय भी कहते हैं क्योंकि यहाँ साईं बाबा जी का प्रसाद बनता है और बहुत से मीन्स हज़ारों लोगों के लिए बनता होगा क्योंकि यहाँ कंटिन्यू लोग आते रहते हैं। और इसके बाद जाना था हमें शनि शिंगणापुर मंदिर, जो कि यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर था। फिर हम प्रसाद खाने के बाद वहाँ के लिए निकलने वाले थे। मैं shirdi कई बार आ चुकी हूँ, बट मुझे सबसे ज़्यादा बेकार इसी चीज़ का लगता है कि यहाँ गन्ने के रस निकालने के लिए अभी भी बैलों का यूज़ किया जाता है। ये दिन भर खड़े रहते हैं क्योंकि शनि शिंगणापुर के रास्ते में जितने भी लोग जाते रहते हैं वो यहाँ पे गन्ने का रस, पानी वगैरह लेने के लिए ज़रूर रुकते हैं। इसलिए बैलों को दिन भर खड़ा रखा जाता है, उन्हें दिन भर ऐसे गले पे बांध के दिन भर उन्हें चलने दिया जाता है। अब बैलों का यूज़ ना करके मशीनों का यूज़ करना shirdi में भी चालू कर देना चाहिए। यहाँ गन्ने की खेती बहुत ही अधिक मात्रा में होती है, इसलिए यहाँ पे आप जहाँ जहाँ भी देखोगे वहाँ पे गन्ने लगे हुए ही मिलेंगे पूरे रास्ते में।
अब हम शनि भगवान के मंदिर पहुंच चुके हैं और बाहर में हमें कहा गया था कि शनि भगवान को सारा कुछ चढ़ रहा है, मीन्स जो भी हम पूजा के लिए लेके जाते हैं वो सारा चीज़ उन पर चढ़ रहा है। बट जैसे ही हम अंदर मंदिर में एंटर करने वाले थे वैसे ही वहाँ पे बड़े-बड़े से टब रखे हुए थे जिन पे आपको सारी चीज़ें रख के जानी थी। आप सिर्फ तेल की बॉटल ही अंदर ले जा सकते थे। जब हम तेल बस लेके अंदर गए तो फिर वहाँ पर एक बड़ा सा कुछ रखा हुआ था जिस पे आपको सारी तेल और जो भी आप तिल्ली वगैरह लेके जाते हैं वो उस पे डालना था, जबकि तेल भी शनि भगवान के ऊपर नहीं चढ़ाया जा रहा था। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप जो भी shirdi या शनि शिंगणापुर जी के मंदिर जा रहे हो वो बाहर से अंदर कुछ ना लेके जाएं, क्योंकि फ़िलहाल अभी तो कुछ भी नहीं चढ़ाने दिया जा रहा है, सब कुछ बाहर ही रखा दिया जा रहा है। तो आप भी मेरे साथ शनि भगवान का दर्शन कर लीजिए। shirdi में साईं बाबा जी के और शनि शिंगणापुर में शनि देवता के दर्शन हमारे बहुत ही अच्छे से हो गए। जिस चीज़ के लिए हम गए थे वो हमारा पूरा हो गया। ये मैंने मंदिर का थोड़ा सा रिकॉर्ड किया है, मंदिर के अंदर का। आप लोग भी जल्दी जल्दी से शनि देवता के दर्शन कर लीजिए।
आगे जा ही नहीं सकते कोई मंदिर दर्शन।
मंदिर के अंदर एक हवन कुंड था जिसे गौरी हवन कुंड भी कहते हैं। अब हम मंदिर से बाहर की तरफ जा रहे हैं। ये मंदिर के बाहर जाने का रास्ता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please do like, comment, share to my YouTube channel Richesh Mehra. Please guys मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you for watching.